आपको पता है आपकी लाइफ में एक ब्रॉक लेसनर है जो कि आपके साथ हर टाइम है, सोते उठते बैठते जागते कोई भी काम करते हुए। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching wrestle chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज ये मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के बारे में। और सबसे पहले हमको जो शो की स्टार्टिंग है वो देखने को मिलती है फिन बैलर के साथ में। आपको पता है ये जो फिन बैलर और जजमेंट डे के इश्यूज हैं वो चल रहे हैं। तो फिन बैलर आके यहाँ पर यही बोलते हैं कि कैसे डेमियन प्रीस्ट के बारे में बेसिकली उन्होंने उल्टी सीधी बातें करना शुरू कर दिया और ये अच्छा नहीं है जजमेंट डे के लिए, क्योंकि उन्होंने मामला भी खुद से सेटल नहीं किया और उससे पहले ही क्या बात हो रही है कि ये आके जो है माइक पे बोल रहे हैं। और इसके बाद यही होता है कि रिया रिप्ली और डोमिनिक मिस्टीरियो आते हैं, रिया रिप्ली बोलती हैं उनको आके समझाने की कोशिश करती हैं कि यार अगर मतलब कि आराम से जाके बैठ के बात करो, ये इश्यू को पब्लिकली ऐसे लाने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिन बैलर बंदा इतने गुस्से में इतना भड़का हुआ है कि वो स्टिल जो है ट्रैश टॉक किए ही जा रहा है बिल्कुल डेमियन प्रीस्ट के बारे में। और उसके बाद जब रिया रिप्ली ने उनका बिल्कुल माइक भी बंद कर दिया ना, तो वो क्या करते हैं, वो वहां से चले भी जाते हैं। मतलब रिया रिप्ली और डोमिनिक मिस्टीरियो ही रह गया रिंग में। इसके बाद जो रिया रिप्ली है वो थोड़ा सा कंट्रोल करने की कर, करती है कोशिश मामला कि ये हमारा मैटर है, इसमें तुम्हें कोई इन्वॉल्व होने की जरूरत नहीं। और ऐसा करते करते सेथ रॉलिंस का थीम सॉन्ग भी प्ले हो जाता है। सेथ रॉलिंस बफेलो में था क्योंकि मंडे नाइट रॉ, तो यहाँ पर विंग्स भी लेके आया होता है ट्रे में से, आराम से मस्त तरीके से वो खा रहे हैं। और डोमिनिक मिस्टीरियो को जो गुस्सा आता है, वैसे भी डोमिनिक मिस्टीरियो को बोलने का मौका तो मिलता नहीं है, तो डोमिनिक मिस्टीरियो को यहाँ पर गुस्सा आ जाता है कि यार ये सेथ रॉलिंस आ गया, वो बड़ा चिल्ला रहा है, क्राउड उन पर बू कर रहा है। उसके बाद क्योंकि आज शो पर सेथ रॉलिंस और डोमिनिक मिस्टीरियो का मैच होना था, तो डोमिनिक के बारे में सेथ रॉलिंस बोलते हैं कि आज तो वैसे भी तुझे मैं अच्छी तरीके से तोड़ने वाला हूँ, और ऐसा करके बड़ी ही खुशी से वो वहां से चले जाते हैं। वो दो पार्टी में लड़ाई नहीं होती कभी कभी कि यार एक साइड वाला बंदा तो बड़ा चिड़ा हुआ सा फ्रस्ट्रेटेड है और सामने वाला बंदा बिल्कुल चिल वे में उसकी मजे से ले रहा है, तो वही चीज सेथ रॉलिंस कर रहे थे यहाँ पे। अभी आज शो पर इनका मैच भी होना था, उसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। लेकिन नेक्स्ट चीज शो पर होती है Drew McIntyre and Riddle versus Imperium का मैच, मतलब कि Giovanni Vinci और Ludwig Kaiser का। रिंग साइड पर होते हैं गुंथर। अब इस मैच का जो मेन मोटिव था मुझे यहाँ से पता चला वो था Imperium के बंदों को आपस में ही लड़वा देना, क्योंकि Giovanni Vinci और जो Ludwig Kaiser है वो मैच के बाद, मतलब मैं तो बोलूँगा यहाँ पर कि ये Giovanni Vinci को ही छोड़ के चले गए, क्योंकि Imperium के दोनों मतलब कि गुंथर और Ludwig Kaiser वहां से चले जाते हैं। मैच में सीन कुछ ऐसा होता है कि Drew McIntyre की क्लेमोर किक आती है और उसके बाद जो पिनफॉल है वो हो जाता है। हालांकि रिंग साइड से गुंथर ने इन्वॉल्व होने की कोशिश करी, लेकिन वो चीज़ कोई खास उनके काम आई नहीं। तो इस तरीके से कुछ प्रॉब्लम और कुछ टेंशन तो है। और Drew McIntyre और रिडल का एजेंडा ये है कि वो बहुत सारी टीम्स को बनते हुए देख रहे हैं कि यार ये आ जाते हैं हमेशा, तो उन्हीं सारी टीम्स का सफाया करना, क्योंकि वो नंबर्स गेम खेल के आ रहे हैं लाइन में। तो अभी देखते हैं क्या सीन बनता है नेक्स्ट वीक के लिए। वैसे मैच एडवर्टाइज हो गया रिडल वर्सेस गुंथर का, जहां पर रिंग साइड पर Imperium नहीं होगी और Drew McIntyre भी नहीं होने वाले वैसे शो पर। तो देखते हैं नेक्स्ट वीक के लिए क्या खिचड़ी पकाएगी WWE. इसके बाद गए शो पर आज लौट आया काफी जमानों के बाद Indu Sher का प्रोमो। यहाँ पर आकर जिंदर महाल, वीर एंड सांगा वही बात कर रहे हैं अपने डोमिनेशन की जिंदर महल ही बात कर रहे थे इंग्लिश में, बाकी उनका जो प्रोमो वाला प्रोमो पैकेज ही था वो बेसिकली क्या ही था, उसमें वीर और सांगा जो है हिंदी में ही बात कर रहे होते हैं कि भाई हम आ गए, शुरू भी हमसे एंडिंग भी हमसे, ऐसे करके वो बात कर रहे हैं उसके बारे में। तो अभी थोड़ा सा टाइम और लग रहा है इनको बनाने में, पता नहीं किस पॉइंट पर जाके इनके साथ WWE कुछ करेगी। इसके बाद गए शो पर मैच होता है Seth Rollins versus Dominik Mysterio का। मैच होता क्या है, इससे पहले कि मैच शुरू होता पहले ही आके जो अटैक है वो सेथ रॉलिंस के ऊपर हो जाता है डोमिनिक मिस्टीरियो की तरफ से, और इसके बाद अटैक ऐसा होता है कि सेथ रॉलिंस डोमिनिक को चेस कर रहे हैं, सारे जजमेंट डे के बंदे आ गए, वो सेथ रॉलिंस के ऊपर अटैक कर रहे हैं, और इन नंबर्स गेम को इक्वलाइज करने के लिए Kevin Owens and Seth Rollins आते हैं, even Seth sorry Kevin Owens and Sami Zayn आते हैं, और इवन सेथ रॉलिंस ने तो स्टील चेयर से डॉम डॉम को मारा भी था, और उसके बाद रिया रिप्ली को इतना बुरा लगा था उस चीज़ का जो उनके चेहरे पर देखा भी जा सकता था। तो अभी WWE ने ये मैच तो हो नहीं पाया, तो शो के मेन इवेंट के लिए six man tag team match, मतलब कि Judgment Day versus Kevin Owens, Sami Zayn and Seth Rollins का मैच ऑफिशियल कर दिया था। इसके बाद शो पर आते हैं रिकोशे, और रिकोशे मैंने अभी आपको बताया भी था अपनी वॉइस ऑफ wrestling की वीडियो में कि ये जो स्पॉट हुआ था वो रॉयल रंबल का, उसके बारे में रिकोशे के बारे में लोगन पॉल ने अपने इंपल्सिव पॉडकास्ट में उल्टी सीधी बातें बोली हैं। अब उस टाइम पे मेरा भेजा इतना वर्क नहीं किया, लेकिन ये बहुत ही सिंपल सी समझने वाली चीज़ है कि उन्होंने इसीलिए उनके बारे में उल्टा सीधा बोला क्योंकि एक्चुअल में WWE इनके बीच मैच प्लान कर रही है समर स्लैम प्रीमियम लाइव इवेंट में, ऐसा देख के यहाँ से क्लियरली लग रहा है। यहाँ पर बताते हैं कि इंपल्सिव वाले पॉडकास्ट में तो बोल दिया उसने, भाई सामने से आके बात कर, तेरे को जो भी मुझे बोलना, जो अनप्रोफेशनल बातें उन्होंने करी थी रिकोशे के बारे में उनके अनप्रोफेशनल होने के लिए। इसके बाद लोगन पॉल आते हैं, मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं उनका कि भाई क्या तू वायरल होने के लिए मेरे साथ होना चाह रहा है क्या, और मैं कोई टिकटॉक पे वीडियो बनाने वाला नहीं हूँ, मैं एक WWE का सुपरस्टार हूँ। उसके बाद उनके हाइट का, उनके साइज का भी वो मजाक उड़ाते हैं। एक रिकोशे ना रिंग में थे और लोगन पॉल रिंग साइड में थे, तो वो बिल्कुल जंप करके उनके सामने खड़े हो जाते हैं। तो वो कहते हैं देखो अभी भी तेरा दिमाग वही चल रहा है वायरल होने में, मूवमेंट बनाने में। इसके बाद लोगन पॉल खुद ही पंच थ्रो करते हैं, लेकिन दोनों पंचेस को डक करके रिकोशे ने ही रिंग साइड पर लोगन पॉल को बजा दिया। और लोगन पॉल लोगन पॉल एकदम से सरप्राइज भी होते हैं कि अरे ये क्या हुआ मेरे साथ, मैं तो अपने पता नहीं क्या क्या अपने दिमाग में अपने आप को सोचे बैठा था, क्योंकि थोड़ा सा मजा चखा दिया रिकोशे ने लोगन पॉल को। अभी इनके बीच में बैक स्टेज एक ब्रॉल भी हुई थी, वो मैंने आपके साथ शेयर करी थी, तो क्लियरली यहाँ से इनकी जो फ्यूड है उसकी डायरेक्शन हमको समझ में भी आ रही है। नेक्स्ट मैच होता है शो पर Becky Lynch versus Zoey Stark के बीच में, और सरप्राइजिंगली इस मैच में Becky Lynch हारी हैं ट्रिश स्ट्रेटस की वजह से। रिंग साइड पर डिस्ट्रैक्शन हुई Becky Lynch को और Zoey Stark ने इसका फायदा उठाया। Zoey Stark के मजे हैं वैसे, क्योंकि एकदम से उनको स्पॉट मिल गया, बट वो भी है कि वो उन्होंने एनएक्सटी में अच्छा काम भी किया, अगर आप लोगों उनको वहां पर देखा होगा तो उस हिसाब से देखा जाए तो सही ट्रीटमेंट भी है फिर उनके लिए। अगली चीज़ होती है शो पर ग्रेजुएशन वाली सेरेमनी, और क्राउड इस चीज़ को इतना ज़्यादा पसंद कर रहा है, मतलब कि यूजुअली क्या होता है कि ऐसा लगता है यार ये क्या फालतूगिरी करने लगे हैं ना, यहाँ पे ना कोई मैच होना ना ये कोई इन सुपरस्टार को सीरियसली लिया जा सकता है। लेकिन ये ग्रेजुएशन वाली सेरेमनी में मैक्सिन डुप्री को जिस तरीके से पसंद किया जा रहा था और क्राउड जिस तरीके से चैड गेबल और ओटिस के वो बात करने पर भी कह रहा है, वो चीज़ काफ़ी अच्छी लगी थी। लेकिन ये मूवमेंट पूरा का पूरा वाइकिंग रेडर्स ने रून कर दिया, क्योंकि वो जो जैकेट पहनाते हैं वो मैगजीन को, तो उसके बाद क्या होता है कि वाइकिंग रेडर्स की वालहाला पीछे से आ गई और उन्होंने अटैक कर दिया और उसके बाद वो जो मोमेंट है वो क्रिएट ही नहीं हो पाया। अब नेक्स्ट वीक के लिए WWE ने वाइकिंग रूल्स करके इनका जो मैच है उसको ऑफिशियल किया है। वाइकिंग रेडर्स के साथ कुछ नहीं होने वाला भाई, मैं तो कह रहा हूँ सिंपल से इनको किसी दूसरी कंपनी में जाके काम करना चाहिए, क्योंकि अगर कोई चीज़ होनी होती तो वो दिख जाती। हाँ सिर्फ पैसों के लिए अगर काम चल रहा तो फिर उसके बारे में बात नहीं की जा सकती। इसके बाद शो पर होता है Emma वर्सेस Shayna Baszler के बीच में मैच। ऑब्वियसली Shayna Baszler बहुत आराम से इस मैच को जीत गई अपने सबमिशन मूव के सहारे से। मैच खत्म होने के बाद रोंडा रोंडा राउजी का अटैक होता है और इस बार अटैक ऐसा था कि Shayna Baszler को जाना पड़ जाता है वहां से। रोंडा राउजी मतलब इस जिस तरीके से उनको मार रही होती हैं, तो यहाँ पे अभी रोंडा राउजी भी गुस्से में ही है, Shayna Baszler भी गुस्से में ही है। समझ नहीं आ रहा कि चलने क्या वाला है, बट इतना तो दिख रहा है यहाँ से कि समर स्लैम में शायद WWE का मैच बुक कर सकती है। क्राउड में ये भी नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा इन्वेस्टेड था, लेकिन I think interest लेने वाली चीज़ है यहाँ पे। इसके बाद गए शो पर कोडी रोड्स का प्रोमो आता है और वीडियो की स्टार्ट में जो मैंने आपसे बोला था कि आपकी लाइफ में भी एक ब्रॉक लेसनर है, ये मेरा ज्ञान नहीं है, ये हमारे ज्ञानी बाबा कोडी रोड्स का ज्ञान है। कोडी रोड्स कहते हैं कि हर किसी बंदे की लाइफ में ब्रॉक लेसनर है। बेसिकली ब्रॉक लेसनर का मतलब वो तुम्हारी लाइफ की गलत चीज़ों की बात कर रहे होते हैं जो कि जो कि जो कि तुम्हारे लिए गलत होनी है। जैसे कि वो तुम्हारा बॉस हो सकता है या कोई स्टूडेंट है, अगर वो लोन में है, बेसिकली आपकी लाइफ की जो भी प्रॉब्लम्स परेशानी है उसका नाम ब्रॉक लेसनर है, कोडी रोड्स ऐसा बताते हैं और वो बोलते हैं he will be next in line. और साथ में वो एक रबर मैच की बात करते हैं एट समर स्लैम। अब ये टाई ब्रेकर वाला मैच चाहिए कोडी रोड्स को ब्रॉक लेसनर के साथ में, क्योंकि दोनों सुपरस्टार्स के पास एक एक विक्ट्री है। अब कोडी रोड्स को चाहिए यार एक, ये ऐसा कैसे होगा, मैं तो भाई एक ये एक बंदे को तो आगे निकलना पड़ेगा यहाँ से, तो समर स्लैम में मैच करवा के वो चीज़ हो जाएगी। और गाइस गुड न्यूज़ ये है कि अगले हफ्ते की मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के लिए ऑफिशियली ब्रॉक लेसनर का रिटर्न भी एडवर्टाइज हो चुका है। इसके बाद गाइस शो पर the Miz versus Tommaso Ciampa के बीच में मैच, सॉरी नो डिस्क्वालिफिकेशन वाला मैच था, तो डेफिनेटली ये मैच आपको देखना चाहिए। इसमें आपको जो ट्रैश कैन की लिड है वो दिखेगी, इसमें जो अनाउंसर टेबल है उसके पास काफ़ी एक्शन होगा, इसमें स्टील चेयर के का भी एक्शन है, वो मिज के गले में फंसा के जो उन्होंने मारा था वो काफ़ी ब्रूटल स्पॉट था, उतने में तो मैच ही खत्म हो जाता है। और एंड में क्या होता है, क्रैश कर गए टोमासो चांपा एंड मिज दोनों टेबल पर, पिनफॉल की कोशिश करते हैं टोमासो चांपा, लेकिन ब्रॉन्सन रीड ने आकर चांपा के ऊपर अटैक कर दिया और उसके बाद अपना जो वो स्प्लैश है ऊपर से उन्होंने वो भी मारा और मिज ने इसका फायदा उठाया। फिर ब्रॉन्सन रीड तो वहां से चले गए, उन्होंने कहा ले बेटा मिज अब तू मस्त हलवा खा ले, और उन्होंने पिन कर दिया टोमासो चांपा को और मिज इस मैच में जीत गए हैं। और मिज की याद आया आपको मेन रोस्टर पे कितने टाइम के बाद ये विक्ट्री, आई थिंक 200 से ज्यादा दिनों के बाद उनको विक्ट्री मिली और सीधा एक नो डिस्क्वालिफिकेशन वाले मैच में। चलो अच्छा हो गया मिज के लिए भी। अगली चीज होती है शो पर Chelsea Green and Chelsea Green and Sonya Deville versus Kayden Carter and Katana Chance के बीच में। कुछ ज़्यादा बताने के लिए यहाँ पर है नहीं, Chelsea Green and Sonya Deville ने इस मैच को जीत लिया। अब शो के मेन इवेंट की तरफ आते हैं तो यहाँ पर Judgment Day versus Kevin Owen, Sami Zayn and Seth Rollins का मैच था। बेसिकली यहाँ पर जजमेंट डे के बीच टेंशन हैं, शायद उस वजह से ऐसा हो सकता था कि ये मैच वो हार जाए, बट ऐसा कुछ होता नहीं है इस मैच में। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हुई लेकिन एंड में सबको सॉर्ट आउट हो भी गया, गले वाले भी मिल गए और मस्त आराम आराम से जो है सैमी ज़ेन के ऊपर पड़ता है साउथ ऑफ हेवन और कू डी ग्रास पड़ता है फिन बैलर का। पिनफॉल से जजमेंट डे जीत गई है। हार हो गई Kevin Owen, Sami Zayn, Seth Rollins की जो कि चैंपियंस हैं, तो इसका मतलब जजमेंट डे को आप सोच लो किस वे में WWE बुक कर रही है। और गाइज मंडे नाइट रॉ के अलावा एक बहुत मेजर चीज़ है मेरे पास आपको बताने के लिए। मैंने कल आपको बताया, कल परसों जब जब मैंने स्मैकडाउन की व्यूअरशिप बताई थी तो मैंने वहाँ पर आपसे कहा था कि अभी एग्जैक्ट जो नंबर्स हैं ब्लड लाइन वाले सेगमेंट के वो भी आने बाकी होंगे और वो ओवरनाइट नंबर्स से किसी ने सही तरीके से करेक्ट किया था इसको। तो जो व्यूअरशिप के नंबर से स्मैकडाउन के वो मैं आपको बताता हूँ। जब शो को फैंस ने देखना शुरू किया तो जो नंबर्स है वो 2.570 से शुरू हुए थे, लेकिन एक पॉइंट पर 19% जाके बढ़े और 3 मिलियन से ऊपर स्मैकडाउन को एक पॉइंट पे नंबर्स मिले हैं। अब ये लास्ट टाइम कब हुआ था मुझे तो याद नहीं आता, मतलब ये रोमन रेंस का वो थाउजेंड डेज वाला सेलिब्रेशन था उसमें भी वो नहीं हुआ था और रिसेंट डेज में ऐसा हुआ भी नहीं है। तो ये ब्लड लाइन वाला सेगमेंट कितना अच्छा टीवी पे फैंस के अटेंशन ग्रैब कर रहा है वो चीज़ हमको यहाँ से पता चल जाती है। All credit goes to tribal chief Jimmy Uso, Jey Uso, Paul Heyman and साथ में सोलो सिकोवा। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो and see you guys in my next video.